तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ना, ये Urdu For Beginners का पार्ट 40 है, यानी कि चालीसवां पार्ट है। और आज के इस पार्ट में हम लोग future tense से बने सेंटेंसेस को उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं। जी हाँ, बहुत ही धमाकेदार वीडियो होने वाला है। future tense आप लोग जानते होंगे, वैसा समय वैसा काल जो आने वाला हो, आने वाले समय को, आने वाले काल को, टेंस को कहते हैं future tense. टेंस का मतलब आप लोग को पता होगा, समय समझिए कि आने वाले समय को क्या कहते हैं, future tense. तो future tense से बने सेंटेंसेस, यानी कि जिस सेंटेंस के लास्ट में, जिस जुमले के लास्ट में गा गे गी हो, जैसे कि मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगी, मैं खाऊंगा, वे लोग जाएंगे, वे लोग जा रहे होंगे, तुम खा चुके होगे, ठीक है, जिस सेंटेंस के लास्ट में गा गे गी रहता है उस तरह के सेंटेंस को रख दिया जाता है future tense के अंतर्गत। तो आज के इस वीडियो में हम लोग टोटली future tense से बने सेंटेंसेस को कैसे उर्दू में लिखा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है, वो हर एक चीज़ बारीकी से समझने वाले हैं। इसीलिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक बात को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। समझिए कि आज इस एक ही वीडियो में पूरा future tense कंप्लीट, किस तरह से future tense के सेंटेंसेस को उर्दू में लिखा जाता है, चाहे कोई भी future tense का टाइप क्यों ना हो, सिंपल future tense हो या फिर फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस, जिस सेंटेंस के लास्ट में रहा है, रहा होगा, रही होगी या फिर रहे होंगे होता है, जैसे कि वो जा रहा होगा, वे लोग खा रहे होंगे, तो रहा होगा, रही, रहे होंगे रहता है ना, उस तरह के सेंटेंस को फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस के अंतर्गत रख दिया जाता है। तो सभी तरह के जितने भी टाइप है future tense के, सभी टाइप के सेंटेंसेस को हम लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं। मतलब समझिए कि इस एक वीडियो में पार्ट 40 में पूरा future tense कंप्लीट। अब future tense का नेक्स्ट वीडियो नहीं आएगा आप लोगों का, ठीक है। चलिए समझ लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को ये जान लेना होगा कि लास्ट में future tense के लास्ट में क्या आता है, गा गे गी, तो इसको उर्दू में कैसे लिखेंगे। देखिए लास्ट में या तो गा आएगा, नहीं तो गी आएगा, ठीक है, या फिर गे आएगा, ठीक है, और क्या आ सकता है, गा गे गी, बस इतना ही आएगा, और क्या आ सकता है लास्ट में, गे गी, हाँ यही आएगा। तो अगर लास्ट में गा आता है तो इसको कैसे लिखेंगे उर्दू में, आप लोग जानते हैं कि ग को उर्दू में कहते हैं गाफ, ये हो गया गाफ, हो गया ना, गाफ से ग। इसको गा बनाने के लिए इस गाफ में अलिफ जोड़ेंगे, तो इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो कि ये दोनों जुड़ कर एक साथ लिखना है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो गाफ का आधा भाग उठा लेना है, आप लोग जानते ही हैं, गाफ का आधा भाग ऐसे उठा लीजिए, ये जो सीधा वाला डंडा वाला भाग है ना, यहाँ पर कर्व हो जाएगा, गोल हो जाएगा हल्का सा, तो ये हो गया गाफ से गा, और इसी गाफ में ये जो अलिफ ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे तो गाफ में अलिफ जुड़कर ये क्या हो गया, गा। तो याद रखिएगा उर्दू में कभी भी गा लिखना होगा, यानी कि future tense के लास्ट में तो गा मिलेगा ही, तो लास्ट में गा इस तरह से आप लोग लिखेंगे, ठीक है। उर्दू में गा इस तरह से लिखा जाता है।
गी किस तरह से लिखा जाता है, देखिए यहाँ पर गी है, गाफ से गा होता है, ठीक है। और आप लोग ज़रा जूम कर लीजिएगा, दिखाई नहीं दे रहा होगा, हो सकता है कि धुंधला दिखाई दे रहा हो और साफ ना दिखाई दे रहा हो, तो आप लोग जूम कर लीजिए, ठीक है, और क्वालिटी बढ़ा लीजिए तो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। देखिए गाफ से गा होता है और इसी गाफ से गा तो हो गया, लेकिन इसको क्या बनाना है, घी बनाना है। तो घी बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, गाफ के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें छोटी ये जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा घी। तो इन दोनों को जोड़िए। सबसे पहले ये गाफ का आधा भाग उठा लीजिए, उठा लिए गाफ का आधा भाग, इस गाफ के नीचे ज़ेर है, मन में मानेंगे लिखेंगे नहीं, और इस छोटी को ले जाकर बस इसमें जोड़ देंगे। तो गाफ के नीचे ज़ेर जुड़कर ये छोटी ये जुड़ गई, तो ये हो गई घी। क्या हो गया, घी। इसी तरह से लिखा जाएगा उर्दू में, गा इस तरह से लिखा जाएगा, गी इस तरह से लिखा जाएगा, और गे किस तरह लिखेंगे उर्दू में, देखिए यहाँ पर गे है, यानी कि गाफ का आधा भाग उठाइए, गाफ से गा हो गया, इसी गाफ के नीचे ज़ेर मानकर बस इसमें बड़ी ये जोड़ दीजिए, तो ये हो गया क्या, गे। बस ये तीनों चीज़ याद कर लीजिए, लास्ट में गा गे गी मिलेगा आप लोग को future_tense के लास्ट में, गा गे गी, कहीं पर भी कोई भी future_tense का सेंटेंस उठा लीजिए, लास्ट में गा गे गी मिलेगा। तो याद कर लीजिए लास्ट में कैसे उर्दू में गा गे गी लिखेंगे, गा इस तरह से लिखेंगे, गी इस तरह से लिखेंगे और गे इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं, इसको मैं मिटा देती हूँ। तो चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब हम लोग लिखना सीखते हैं। जो सबसे पहला सेंटेंस है वो ये है कि मैं जाऊँगा। इस सेंटेंस में सबसे पहला शब्द देखिए, लफ्ज़ है मैं, मैं के ऊपर बिंदु रहेगा, ठीक है। तो इस जुमले में जो सबसे पहला लफ्ज़ है वो है मैं, तो मैं को लिखिए। कैसे लिखेंगे मैं आप लोगों को बताई भी हूँ। मीम के ऊपर ज़बर मानकर इसमें ये जोड़ देना है, तो ये हो गया मैं, लेकिन इसमें नून गुन्ना जोड़ेंगे तो इस नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना हो जाएगा, तो ये लिखा गया पूर्ण रूप से मैं। अब ये मैं कैसे लिखा गया, जो लोग सोच रहे होंगे कि ये कैसे मैं लिख दी, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आया। जो लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा ना, तो समझिए कि आप लोग डायरेक्ट मेरा ये वाला वीडियो देख रहे हैं, यानी कि पार्ट फोर्टी, चालीसवां पार्ट देख रहे हैं, डायरेक्ट टपक पड़े हैं चालीसवें पार्ट में ही, ठीक है। आप लोग इसका पहला वाला वीडियो देखिए। जो लोग सीक्वेंस में मेरा वीडियो देखते आ रहे हैं उन लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ रहा होगा कि ये मैं कैसे लिखा गया, हर एक चीज़, एक परसेंट भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग इसका पहले वाला वीडियो देखिए ताकि हर एक चीज़, हर एक पॉइंट एकदम बेहतर तरीके से समझ में आए, ठीक है। तो जो लोग देखे होंगे सीक्वेंस में वीडियो देखते आ रहे होंगे उन लोगों को पता होगा और आप लोगों को समझ में भी आ रहा होगा। अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा ताकि हमें भी पता चले कि हाँ आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं लिख दिया, हम लोग आगे बढ़ते हैं। जाऊँगा, जा है तो जा को उर्दू में कहते हैं जीम, तो जिम का ये आधा भाग ले ली मैं, जिम से जा, लेकिन इस जिम में क्या जोड़ देंगे, अलिफ जोड़ देंगे, तो ये हो गया जा। आप लोग जूम कर लीजिएगा, जब मैं लिख रही हूँ ना तो आप लोग जूम कर लीजिएगा ताकि बड़ा बड़ा और साफ दिखाई दे, ठीक है। तो ये हो गया जा, और यहाँ पर ध्यान से समझना होगा, जाऊँगा, यहाँ पर क्या है, ऊँगा। अब देखिए ऊ कैसे होता है, अलिफ के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ देते हैं तो इसको पढ़ा जाता है क्या, ऊ पढ़ा जाता है, पढ़ा जाता है ना।
लेकिन यहाँ पर देखिए जिम में अलिफ जुड़कर जा ऑलरेडी, मतलब यहाँ पर अलिफ ऑलरेडी लगा हुआ है, और फिर ऊ, ये वाला ऊ लिखने के लिए जब इस ऊ को हम लोग उठाकर यहाँ पर लाएंगे तो यहाँ पर डबल अलिफ हो जाएगा, जबकि उर्दू में डबल अलिफ नहीं देना है, एक साथ दो ठो एक ही अक्षर दो बार एक जगह नहीं लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर भी अलिफ जिम में अलिफ जुड़कर जा और फिर एक और यहाँ पर अलिफ लिख देंगे तो इस तरह तो उर्दू में होता ही नहीं है, यानी कि आप लोग ये वाले ऊ का यूज़ नहीं करेंगे। तो अब हम लोग क्या करेंगे, मैं आप लोग को बताई हूँ कि अलिफ के ऊपर पेश जोड़कर उसमें वाव जोड़ दिया जाता है, इसको भी ऊ पढ़ा जाता है, लेकिन हमज़ा से भी तो आ होता है, इस तरह हमज़ा लिखा जाता है। इस हमज़ा के ऊपर अगर पेश लगाकर और वाव जोड़ देते हैं तो ये भी तो ऊ पढ़ा जाएगा, इस हमज़ा से भी तो आ होता है, अलिफ से भी आ, अलिफ के ऊपर पेश जोड़कर वाव जोड़ देते हैं तो इसको ऊ पढ़ा जाता है, ठीक है। हमज़ा से भी तो आ होता है, तो हमज़ा के ऊपर पेश लगाकर इसमें वाव जोड़ दिए तो भी तो ये ऊ पढ़ा जाएगा ना। तो अब यही वाले ऊ का यूज़ जो है ना यहाँ पर होगा, ठीक है। जिम अलिफ जुड़कर ये ऑलरेडी जा हो गया है, लेकिन ऊ बनाने के लिए यहाँ पर डबल अलिफ लिखने के बजाय, यानी कि ये वाला ऊ लिखने के बजाय हम लोग ये वाला ऊ लिखेंगे ताकि डबल अलिफ ना हो, ठीक है, दो ठो अलिफ एक जगह ना हो। तो अब ये वाले ऊ को कैसे लेकर जाएंगे, देखिए हमज़ा है, हमज़ा के हमज़ा के ऊपर पेश जोड़कर इसमें वाव जोड़ देते हैं तो ये क्या पढ़ा जाता है, ऊ पढ़ा जाता है, ठीक है। ये क्या पढ़ा जाएगा, ऊ। लेकिन इन दोनों को जोड़ना तो होगा ना, जुड़ेंगे कैसे? ये जो वाव है ना, ये वाव का वाव इसी तरह रहेगा, बस ये जो हमज़ा है ना ये छोटा होकर यहाँ पर आ जाएगा, इस तरह छोटा होकर यहाँ पर ऐसे आ जाएगा, और पेश तो खैर लिखा ही नहीं जाता है, मन में माना जाता है। तो देखिए हमज़ा है, हमज़ा के ऊपर पेश और वाव जुड़कर वाव को बड़ा लिखेंगे, ठीक है। हमज़ा छोटा है इसीलिए ऊपर चला गया है, ठीक है। तो हमज़ा के ऊपर पेश और वाव जुड़कर ये हो गया ऊ, इसको क्या पढ़ेंगे, ऊ, ठीक है। इन दोनों को जोड़ दी मैं तो इस तरह हो गया, ये क्या पढ़ा जाएगा, ऊ। अब यही वाले ऊ को उठाकर यहाँ पर लेकर चले आइए, ये हो गया ऊ, ठीक है। जा ऊ, जा ऊ हो गया ना, जा ऊ, जाऊ हो गया है, मैं जाऊ। लेकिन ऊपर देखिए चांद वाला नौ है, ऊपर क्या है, चांद वाला नौ। तो चांद वाला नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, नून गुन्ना कहते हैं। तो यहाँ पर लिख दीजिए नून गुन्ना। नून गुन्ना के बीच में नुक्ता नहीं रहता है, जिस नून के बीच में नुक्ता ना हो उसको कहते हैं नून गुन्ना। तो देखिए ये नून गुन्ना से हो गया ऊपर चांद वाला ना, तो अब ये हो गया मैं जाऊँ, मैं जाऊँ। अगर ये नून गुन्ना नहीं था तो ये था सिर्फ मैं जाऊँ, अब नून गुन्ना आ गया है तो ऊपर चांद वाला ना जुड़ गया, यानी कि मैं जाऊँ। अब ये ऊपर चांद वाला ना, इसको नाक से पढ़ा जाएगा, मैं जाऊँ। और उसके बाद से गा, गा में आप लोग को अभी बताइए कैसे लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है गा, ठीक है, इस तरह से लिखा जाता है गा। अभी मैं आप लोगों को लिख कर बताई तो वही वाला चीज़ जो है ना यहाँ पर मैं लिख दी हूँ जाऊँ, और ये हो गया गा, मैं जाऊँगा, मैं जाऊँगा, ठीक है। देखिए बहुत ही बारीकी, यहाँ पर बहुत बारीक से आप लोगों को समझना होगा। मैं जा ऊ, यहाँ पर हम लोग ये वाले ऊ का यूज़ क्यों नहीं किए, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी अलिफ है, इसीलिए हम लोग इस अलिफ को उठाकर यहाँ पर नहीं लेकर गए, क्योंकि दो एक ही जगह दो अलिफ हो जाता, जबकि दो अलिफ एक ही जगह नहीं लिखा जाता है, इसीलिए हम लोग ये वाले ऊ का यूज़ ना करते हुए ये वाले ऊ का यूज़ किए, ये वाले ऊ का, और इस ऊ को उठाकर यहाँ पर लेकर आ गए, तो जा ऊ हो गया। और ऊपर चांद वाले नौ के लिए यहाँ पर नून गुन्ना लगा दिए, तो ऊपर चांद वाला ना हो गया नुगुन्ना से, और उसके बाद से ये गा है तो गाफ में अलिफ जुड़कर ये तो गा हो गया, तो मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगा। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट सेंटेंस को देखते हैं। तुम दानिश को पढ़ाओगे। अब इसको कैसे लिखा जाएगा, इसको मैं बोर्ड को मिटाकर बताती हूँ। तुम दानिश को पढ़ाओगे, इस सेंटेंस में जो सबसे पहला लफ्ज़ है, शब्द, वो है तुम। तुम लिखिए, तुम लिखना तो आसान है, आप लोग जानते हैं। ये हो गया तुम, ठीक है, ते के ऊपर पेश जुड़कर और इसमें मीम जोड़ दिए तो ये हो गया तुम। उसके बाद से है दानिश, दानिश, तो इस दानिश शब्द में सबसे पहला अक्षर है दा, दा लिखिए, दाल से दा होता है, इसमें अलिफ जोड़ दीजिए, दा हो गया। नी है, नून से ना होता है, ये नून का आधा भाग हो गया, लेकिन इसको नी बनाने के लिए क्या करेंगे, देखिए इस नी में कौन सा वाली ई की मात्रा है, तो इस नी में छोटी वाली ई की मात्रा है। तो किसी भी अक्षर को छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए हम उस अक्षर के नीचे ज़ेर लगा देते हैं। तो इस नून के नीचे ज़ेर लगा देंगे तो इसको छोटी वाली नी पढ़ा जाएगा। तो इस नून के नीचे ज़ेर लगा दीजिए, मन में मान लीजिए ज़ेर, तो नून के नीचे ज़ेर मान लिए तो ये हो गया नी, क्योंकि लिखना तो नहीं है, ज़बर ज़ेर पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है, तो नून के नीचे ज़ेर मान लिए तो नी हो गया। और उसके बाद से है शौ, तलाबे शौ है, शौ को उर्दू में क्या कहते हैं, ये वाले शौ को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए बड़ी शीन, ये हो गया बड़ी शीन से शौ। तो दा और निश, दानिश, तुम दानिश। को, का को उर्दू में कहते हैं काफ, ये हो गया आधा काफ से का, इस काफ के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया को। और पढ़ाओगे, देखिए पे से प होता है। उसके बाद से है ढा, पढ़ाओगे, तो यहाँ पर क्या है ढा, ढा को उर्दू में क्या कहते हैं, देखिए ड़े से ड़ा होता है और इसी ड़े में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो इसको पढ़ा जाता है ढ। तो इस और इसी ये ढ हो गया, और ये जो है ना इसी ढ का ये हे वाला पार्ट, इसी में से अलिफ ऐसे जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ढा, इसी ढ में अलिफ ऐसे जोड़ देंगे तो ढा हो जाएगा। तो बस यही वाली चीज़ जो है ना यहाँ पर लेकर चले आना है, पे से पा हो गया है, बस इसी ये वाला जो है ना ये ढा ढा बनाना है, तो ये जो ढा है यहाँ पर ले जाकर जोड़ देना है ऐसे, देखिए प हो गया और इसी में ये ढा जोड़ दिया ऐसे, ढा, प और ढा, यही वाली चीज़ मैं यहाँ पर उठा कर लेकर चली गई हूँ। पे से प हो जा रहा था और ये हो गया ढा, पढ़ा हो गया। उसके बाद से है ओ। अब देखिए यहाँ पर भी यही वाला कंडीशन है, जीम में अलिफ जोड़कर जा हो जा रहा था, लेकिन ऊ लिखने के लिए अलिफ के ऊपर पेश और वाव जोड़कर ऊ नहीं लिखा गया, वाव के ऊपर हमजा के ऊपर पेश और वाव जोड़कर ऊ लिखा गया, ठीक है ना। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी सिचुएशन आ गया है, पढ़ा, ढा में अलिफ जोड़कर तो ढा हो गया है, लेकिन यहाँ पर ओ है, तो अलिफ के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ा जाता है तो इसको क्या पढ़ा जाता है, ओ पढ़ा जाता है, ठीक है। क्या पढ़ते हैं इसको, ओ पढ़ते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर तो ऑलरेडी ढा है ना, यानी कि अलिफ है। अब इसी ओ को यहाँ पर लेकर जाएंगे तो दो टो अलिफ हो जा रहा है ना, तो दो टो अलिफ यानी कि इस वाले ओ का यूज़ नहीं करेंगे। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, तो मैं आप लोग को बताई हूँ, हमज़ा से अ होता है, जिस तरह अलिफ से अ होता है उसी तरह हमज़ा से अ होता है, तो इस हमज़ा के ऊपर भी पेश मानकर वाव जोड़ देंगे तो क्या इसको भी ओ पढ़ा जाएगा, तो जी हाँ इसको भी ओ पढ़ा जा सकता है। बस इन दोनों को जोड़ना है। जब इन दोनों को जोड़ेंगे, देखिए हमज़ा के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कैसे जुड़ेगा, जैसा कि यहाँ पर जुड़ा था वाव उसी तरह रहेगा, ये जो हमज़ा है छोटा होकर इसी के ऊपर ऐसे चला जाएगा और पेश तो खैर लिखना ही नहीं है। तो हमज़ा के ऊपर पेश और वाव जुड़कर ये हो गया ओ, इसको क्या पढ़ेंगे, ओ पढ़ेंगे। अब इसी वाले ओ का यूज़ यहाँ पर हम लोग करेंगे, यही वाले ओ को यहाँ पर ले जाकर रख देंगे तो पढ़ा ओ, ये ओ हो गया। और उसके बाद से क्या है, गे, गौ को उर्दू में कहते हैं गाफ, गाफ लिख दिया और गाफ के नीचे ज़ेर मानकर ये बड़ी जोड़ दिए तो गे। अभी गे लिखना मैं आप लोगों को बताई भी, गा गे गी पहले ही से बता दी थी, तो गे इस तरह से लिखा जाएगा। तो तुम दानिश को पढ़ाओगे, तुम दानिश को पढ़ाओगे, कितना आसानी से हम लोग लिख लिए। बस इसी तरह यहीं पर बस ध्यान देना है, यहाँ पर डबल अलिफ हो जा रहा था, इसी वजह से हम लोग ये वाले ओ का यूज़ ना करते हुए हम लोग ये वाले ओ का यूज़ किए, ठीक है। और आप लोग को पता होगा अलिफ के ऊपर पेश मानकर वाव जो जोड़ा जाता है इसको ओ भी पढ़ा जाता है और इसी को ऊ भी पढ़ा जाता है। हमज़ा के ऊपर पेश मानकर वाव जो जोड़ा जाता है इन दोनों को मिलाकर कैसे लिखा जाता है, इस तरह। तो इसको हम लोग ओ भी पढ़ते हैं और इसको हम लोग ऊ भी पढ़ते हैं, दोनों पढ़ते हैं। अगला सेंटेंस देखिए, क्या आप लोग खाएंगे। तो क्या सबसे पहले लिखिए, ये सवालिया जुमला है क्योंकि सवाल पूछा जा रहा है इस सेंटेंस से कि क्या आप लोग खाएंगे। तो क्या को लिखिए सबसे पहले, ये हो गया क्या, आधा क से आधा काफ से आधा क हो गया और इसी में ये जोड़ दिए तो ये से ये और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये में अलिफ जोड़ कर या क्या। आप लोग, आप लोग जूम कर लीजिएगा, जब मैं लिख रही हूँ ना तो जूम कर लेंगे तो साफ और क्लियर दिखाई देगा। आप लोग तो अलिफ में अलिफ के ऊपर क्या जोड़ दिए, मत जोड़ दिए तो ये हो गया आ, ठीक है, आ और पे से प, ये हो गया आप। और उसके बाद से लोग, लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया लो, और ग, ग को उर्दू में कहते हैं गाफ, तो यहाँ पर गाफ चिपका दिए तो ये हो गया आप और ये हो गया लोग, लोग हो गया। खाएंगे तो ख को उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, देखिए काफ से क होता है और इसी काफ में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो काफ में एच जुड़कर ये हो जाता है, यानी कि हे जुड़कर ख, तो यही वाला ख जो है ना यहाँ पर आप लोग लिखेंगे, ये हो गया ख, ठीक है, ख हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या है खा, तो इसी ख में अलिफ जोड़ देंगे तो खा हो जाएगा। क्या आप लोग खाएंगे, तो यहाँ पर क्या है खाएंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ख में अलिफ जुड़कर तो खा हो गया। अब यहाँ पर ए है, ए कैसे लिखा जाता है उर्दू में, अलिफ से अ होता है और अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें बड़ी ए जोड़ देते हैं तो इसको पढ़ा जाता है ए, आप लोगों को पता होगा। इसको क्या कहते हैं, इसको ए पढ़ते हैं। देखिए बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, उसको आप लोगों को इग्नोर करना है और यहाँ पर ध्यान देना है। अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें बड़ी ए जोड़ देते हैं तो इसको क्या पढ़ा जाता है, ए पढ़ा जाता है। लेकिन इस ख में अलिफ जोड़कर ये तो खा ऑलरेडी है, यानी कि यहाँ पर ऑलरेडी अलिफ है। अब इस अलिफ को यहाँ पर लेकर जाएंगे और अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी जोड़ेंगे, दो ठो अलिफ यहाँ पर हो जाएगा, तो दो ठो अलिफ लिखना मना है। तो अब हम लोग क्या करें, तो अब हम लोग वही वाला ट्रिक अपनाएंगे, यहाँ पर जो अपनाए थे यहाँ पर अपनाए थे, यानी कि अलिफ से तो अ होता है, हम लोग जानते हैं, हमज़ा से भी तो अ होता है, हमज़ा से भी अ होता है, तो हमज़ा के नीचे ज़ेर मानकर अगर इसमें बड़ी ए जोड़ देते हैं तो क्या इसको ए नहीं पढ़ा जाएगा? बिल्कुल इसको भी ए पढ़ा जाएगा। तो इन दोनों को जोड़िए, देखिए हमज़ा के नीचे ज़ेर और बड़ी ए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो पता है किस तरह से लिखा जाएगा? ये हो जाएगा हमज़ा जो है ना ऊपर चला जाएगा, इस तरह ऊपर चला जाता है, छोटा ये जो हमज़ा है ना छोटा होकर यहाँ पर चला जाता है, और ये जो बड़ी ये है अपना शक्ल चेंज करके इस तरह बन जाती है। मतलब ये जो है ना जुड़ने वाला मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। देखिए ये जो है ना बिल्कुल इसी तरह आप लोगों को उठा कर ऐसे लिख देना है यहाँ पर ये, ठीक है, खा ए, समझिए कि इसको क्या पढ़ेंगे आप लोग, ए पढ़ेंगे। ये हमज़ा है, हमज़ा के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जुड़कर ये क्या पढ़ा जाएगा, ए। हमज़ा के नीचे ज़ेर, देखिए ये हमज़ा है, ठीक है, ये हमज़ा और हमज़ा के नीचे ज़ेर, मन में माने हम लोग लिखेंगे नहीं, और ये जो बड़ी है अपना शक्ल चेंज करके बस इसी हमज़ा में जुड़ गई है ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया ए। इसको हम लोग बस इसी चीज़ को उठाकर मैं यहाँ पर लिख दी हूँ खा ए, खा ए। अब देखिए ये जो ऊपर वाला चांद वाला ना है ना, इसको क्या कहते हैं उर्दू में, नून गुन्ना कहते हैं। बस उसी नून गुन्ना को यहाँ पर लाकर ऐसे जोड़ देना है। तो अब हो जाएगा खाए और उसके बाद से गे, गे ऐसे लिखा जाता है, ऐसे गाफ के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी जोड़ देंगे तो ये हो गया गे। इसको थोड़ा सा मैं और ऊपर लिख दे रही हूँ गे, इस तरह, ठीक है, ये हो गया गे, ठीक है। तो खा एंग गे, क्योंकि ये सिर्फ ये सिर्फ ए पढ़ा जाएगा, ये क्या पढ़ा जाएगा, ये ए पढ़ा जाएगा, लेकिन यहाँ पर चांद वाला न के लिए यहाँ पर हम लोग नून गुन्ना जोड़ दिए, तो अब ये पढ़ा जाएगा खाएंगे और उसके बाद से गे, तो खाएंगे। क्या आप लोग खाएंगे, क्या आप लोग खाएंगे? मैं नहीं बोलूँगी, तो सबसे पहले लिखिए मैं। अब मैं फटाफट लिख रही हूँ, ये हो गया मैं, ठीक है, और नहीं नून से ना होता है, उसके बाद से ही है, ये हो गया नून से ना। अब इसी में आप लोग हे जोड़ देंगे ऐसे, ये हो गया हे, और इसी हे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ देंगे तो ही हो जाएगा, और ऊपर बिंदु वाल बिंदु के लिए यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करेंगे, नून गुन्ना से ये ऊपर बिंदु वाला ना हो गया। देखिए न और हे के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़कर ही और नून गुन्ना से ये हो गया न, ठीक है। तो मैं नहीं और बोलूँगी, बे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया बो, बे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए बो, और लू, लाम है, लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो लू, ठीक है, लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो लू हो गया। अब देखिए ऊपर चांद वाला ना है ना, चांद वाले ना को उर्दू में क्या कहते हैं, नून गुन्ना कहते हैं। बस यहाँ पर नून गुन्ना जोड़ दीजिए, मैं बोलूँ, और बस लास्ट में ये गी है, तो गी तो मैं आप लोगों को अभी बताई ना, इस तरह से लिखा जाता है। तो मैं नहीं बोलूँगी, ठीक है, बोलूँगी, ये नून गुन्ना से ऊपर चांद वाला ना हो जा रहा है, तो मैं नहीं बोलूँगी, ये हो गया। अब देखिए क्या आप लोग खाएंगे, यहाँ पर लास्ट में जो है ना क्वेश्चन मार्क रहेगा, क्वेश्चन मार्क देना भूल गई, क्या आप लोग खाएंगे, ये क्वेश्चन यानी कि सवालिया जुमला है ना, सवाल पूछा जाए तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क, जो भी सवालिया जुमला होता है लास्ट में क्वेश्चन मार्क देना ज़रूरी होता है। अब चलिए अगला सेंटेंस है, हम लोग खुश होंगे। हम लिखिए सबसे पहले, ये हो गया हम, हे से हम, हिम से माँ, हम लोग, लोग भी लिखना आसान है। ये हो गया लो और गाफ से गा, लोग। और उसके बाद से खुश, खे से खा होता है, खे से खा हो गया, इसी खे के ऊपर पेश मानकर और वाह जोड़ दिए तो खू हो गया। और शौ, शौ को उर्दू में कहते हैं शीन, बड़ी शीन, तो ये हो गया बड़ी शीन। वैसे बड़ी शीन इस तरह से भी लिखा जाता है, लेकिन मैं इस तरह ज़्यादातर मैं इसी तरह से लिखती हूँ। तो ये हो गया शीन से शौ, तो हम लोग खुश होंगे। तो अब देखिए यहाँ पर हो है, हे, ये हो गया हे, हे से हा हो गया, लेकिन हो ओ की मात्रा में बदलने के लिए इस हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया हो। और देखिए यहाँ पर ऊपर बिंदु वाला ना है ना, तो इसके लिए यहाँ पर हम लोग नून गुन्ना लगाएंगे। ये हो गया नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना, और लास्ट में क्या है गे। गे कैसे लिखा जाता है, देखिए इस तरह से लिखा जाता है गे गे। अभी मैं आप लोगों को लिख कर बताई भी इस तरह से गे। देखिए गा गे गी आप लोग याद कर लीजिए, गा गे और गी इस तरह से लिखना है, ये तीन चीज़ याद कर लीजिएगा। लास्ट में क्या आ गया हो होंग और ये हो गया गे, गे लिख दी मैं इस तरह गे, ठीक है। ज़रा और मैं अच्छा से लिख दी उसको, बार बार लिख कर और भी ये बदसूरत दिखने लग रहा है। ये हो गया गे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हम लोग खुश होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हमारे पास कुछ भी नहीं होगा, तो ह है, लिखिए, इतना दूर में अट जाएगा ना, जी हाँ, हट अट जाना ही चाहिए। ये हो गया हे से ह, मीम में अलिफ जुड़कर माँ, ह माँ और रे, र को उर्दू में कहते हैं रे, और इस रे से तो रा हो गया, लेकिन यहाँ पर इस रा में एक ही मात्रा है, तो इस नी इस रे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा रे, लेकिन ज़ेर ज़बर नहीं लिखना है तो ज़ेर में मैं मिटा दी। तो ह माँ और रे हमारे हो गया। और पास, पे में अलिफ जुड़कर पा, ये हो गया पे, और इसमें अलिफ जोड़ दीजिए तो पा। और सौ है ना, सौ को उर्दू में कहते हैं सीन, तो ये हो गया सीन, ठीक है सीन। इसको इस तरह से भी लिखा जाता है या फिर आप लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, दोनों तरह से लिखते हैं, लिख सकते हैं, और मैं ज़्यादातर इसी तरह लिखती हूँ। पास हो गया। हमारे पास कुछ, काफ से का होता है, होता है ना, लिख दीजिए। ये हो गया काफ, काफ का आधा भाग काफ से का, इस काफ के ऊपर पेश मान लेंगे तो कू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ इस कू में छोटा वाला ऊ की मात्रा है और किसी भी अक्षर को छोटा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए उस अक्षर के ऊपर सिर्फ पेश लगा देते हैं। तो इस काफ से का हो गया, इसके ऊपर पेश मान लिए तो ये हो गया कू, छोटा वाला कू। और छ, छ आप लोग जानते हैं इस तरह से लिखा जाता है, बस इसी छ को ले जाकर यहाँ पर ऐसे चिपका देना है। देखिए इसी छ को ले जाकर मैं यहाँ पर चिपका दी ना, तो छ हो गया कू और छ कुछ। और उसके बाद से भी, भ को उर्दू में कहते हैं भे, ये हो गया, ये हो गया भ, बे से ब होता है और इसी में एच यानी कि ये जोड़ देते हैं भ, ठीक है। तो ये हो गया भ, और यहाँ पर क्या है भी है, यानी इस, इस भ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ देंगे तो ये हो गया भी। तो हमारे पास कुछ भी नहीं, नहीं इस तरह से लिखा जाता है, बस इसी तरह लिख दीजिए ना ही नहीं। और उसके बाद से होगा, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया हो, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए हो, और गा, गा इस तरह से लिखा जाता है गा, तो बस यहाँ पर लिख दीजिए गा, हमारे पास कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। क्या आप लोग यहाँ रह पाएंगे? तो क्या लिखिए सबसे पहले, यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ क्या, ठीक है, क्या आप लोग, अलिफ के ऊपर मत जोड़ दिए और पे से प, ये हो गया आप, और लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए और गाफ से गा लोग, ठीक है। यहाँ ये से यह होता है, ये से यह हो गया और हे से ह हो गया, लेकिन इसी हे में अलिफ जोड़ देंगे तो हा हो जाएगा। अब ज़रा मैं इसको अच्छा से लिखूंगी तो पता है किस तरह से लिखा जाएगा, इस तरह से लिखा जाएगा यहाँ, ठीक है। देखिए ये से य और हे में अलिफ जुड़कर हा, देखिए ये हो गया ये से य और हे में अलिफ जुड़कर हा, यहाँ क्या आप लोग यहाँ, लेकिन यहाँ पर चांद वाला न है ना, तो इसके लिए यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करेंगे। तो क्या आप लोग यहाँ, अब ये चांद वाला जो न है नून गुन्ना से लिखा जाएगा, क्या चांद वाला ना। और फिर रह, रे से रह और हे से ह, रह हो गया, पाएंगे, पे से पा होता है, इसी पे में अलिफ जोड़ दिए तो पा हो गया, और एंगे, यहाँ पर देखिए एंगे, पा और एंगे, देखिए एंगे इस तरह से याद कर लीजिएगा। यहाँ पर पे में अलिफ जोड़कर पा हो गया, लेकिन ए, ए इस तरह से भी होता है और ए जो है ना इस तरह से भी होता है, ठीक है। ए ये अलिफ है, अलिफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी अगर लेकर जाते हैं तो डबल अलिफ हो जाएगा। ये वाले ए का यूज़ नहीं करेंगे, ये वाले ए का यूज़ करेंगे, यानी कि इसको लेकर चले जाइए यहाँ पर, ये हो गया ए, ठीक है, ए पा ए, और ऊपर देखिए चांद वाला ना है तो इसके लिए नून गुन्ना इसी में जोड़ देंगे, तो पा एंग और फिर गे, गे इस तरह से लिख दीजिए, ये हो गया पा एंगे, पाएंगे। इसको ज़रा मैं मिटा दूँ तो ये देखिए आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए, क्या आप लोग यहाँ रह पाएंगे, क्या आप लोग यहाँ रह पाएंगे, यहाँ पर लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ठीक है, क्या आप लोग यहाँ रह पाएंगे। कितना आसानी से लिख लिए। आगे बढ़ते हैं, वह ज़्यादा देर तक नाराज़ नहीं रहेगी, ज़ के नीचे बिंदु रहेगा। वह लिखिए सबसे पहले, वाव से वह, हे से ह, वह हो गया। ज़्यादा, ज़ है, ये हो गया जे से ज़, ठीक है, जे से ज़ हो गया। और या, या को उर्दू में कहते हैं ये, ये हो गया ये से या, इसी में अलिफ जोड़ दिए तो या, ये में अलिफ जोड़ कर या, ज़ या। और दा, दाल को उर्दू में कहते हैं, दा को उर्दू में कहते हैं दाल, और इसी में हे जोड़ देंगे तो दा हो जाएगा। कभी कभी लास्ट में अलिफ ना देकर हे दे दिया जाता है। ज़्यादा, यहाँ पर लिखा गया है ज़्यादा, लास्ट में दाल में अलिफ जुड़कर दा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर मैं हे लिखी हूँ क्योंकि हे ही उर्दू में लिखा जाता है, ठीक है। दाल में अलिफ जुड़कर दा नहीं, बल्कि दाल में हे जुड़कर दा हो जाएगा, तो ज़्यादा, ठीक है। वैसे ज़्यादा होता है उर्दू में, ज़्यादा, ठीक है। तो वह ज़्यादा देर, दाल से दा होता है, इस दाल के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें बड़ी ये जोड़ दिए हैं, एक मिनट रुक जाइए, हाँ इसमें बड़ी ये जोड़ दिए, दाल के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया दे, और र है, र को उर्दू में क्या कहते हैं, रे कहते हैं, बस ले जाकर रे चिपका दीजिए, तो ये हो गया दे और र, देर तक।
ते से ता होता है और इसी में काफ ले जाकर जोड़ दीजिए, ता और का तक, ते से ता और काफ से का तक, ठीक है। देर तक नाराज़, नून में अलिफ जुड़कर ये हो गया ना, रे में अलिफ जुड़कर ये हो गया रा, और ज, ज है देखिए नीचे बिंदु वाला ज, तो ज़्वाद का यूज़ करेंगे हम लोग, ज़्वाद से ज, तो नाराज़, नाराज़ नहीं, ये हो गया नहीं, नहीं इसी तरह से लिखा जाता है। ये भी याद कर लीजिएगा कि नहीं इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, नहीं, क्योंकि ये बार बार आता है हर सेंटेंस में, नहीं, ठीक है। तो वह ज़्यादा देर तक नाराज़ नहीं रहेगी। देखिए रे से रा, रे से रा हो गया, हे है, ह को उर्दू में इस तरह से हे कहते हैं, हे हो गया, हे से तो हा हो गया, इस हे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा हे। ये क्या हो गया, इस हे के नीचे ज़ेर मानकर ये बड़ी ये जोड़ दिए तो हे, र हे, और उसके बाद से गी, गाफ से ग होता है, गाफ से ग हो गया, इसी गाफ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ देंगे तो गाफ के नीचे ज़ेर और छोटी ये जोड़कर क्या हो जाएगा, गी, तो रहेगी, वह ज़्यादा देर तक नाराज़ नहीं रहेगी। कितना आसानी से लिख लिए। आगे बढ़ते हैं, वह यहाँ क्यों नहीं खेलेगी, अच्छा खेलेगा, वह यहाँ क्यों नहीं खेलेगा, तो सबसे पहले लिखिए वह यहाँ, यहाँ कैसे लिखा जाएगा, देखिए ये हो गया यहाँ, ठीक है, ये से यह, ये हो गया ये, ये से यह, और ये हो गया हे, हे में अलिफ जुड़कर हा, और नून गुन्ना से ये चांद वाला ना, तो वह यहाँ, वह यहाँ क्यों, क्यों काफ से का होता है, इसी में ये जोड़ देना है और इस ये के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ देंगे तो क्यों, वह क्यों। और देखिए यहाँ पर बिंदु वाला ना है ना, तो इसके लिए नून गुन्ना का यूज़ करेंगे, तो वह यहाँ क्यों, क्यों में लास्ट में क्या है, बिंदु वाला ना है, तो इसको, इसके लिए हम लोग यहाँ पर क्या लिखे हैं, नून गुन्ना, तो वह क्यों, वह यहाँ क्यों नहीं, नहीं लिखिए यहाँ पर, ये हो गया नून से ना, हे के नीचे ज़ेर मानकर छोड़िए जोड़ दिए ही, और नून गुन्ना से नहीं के ऊपर क्या है, बिंदु वाला ना रहता है, तो नून गुन्ना से हो गया ऊपर बिंदु वाला ना, तो नहीं, वह यहाँ क्यों नहीं खेलेगा। देखिए ये हो गया ख, इस ख के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो खे हो गया। लाम से ला होता है, इस लाम के नीचे ज़ेर मानकर इसमें भी बड़ी ये जोड़ दिए तो ले हो गया, और गा, ये हो गया गाफ से ग, और इसी गाफ में अलिफ ऐसे जोड़ दिए, ठीक है, तो गाफ में अलिफ जोड़कर गा, ठीक है। वह यहाँ क्यों नहीं खेलेगा, ख के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए थे तो गे खे हो गया, और लाम के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए थे तो ले, और गाफ में अलिफ जोड़कर गा, तो वह यहाँ क्यों नहीं खेलेगा, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आप क्या कर लेंगे, आप क्या कर लेंगे, तो सबसे पहले आप लिखिए, ये हो गया आप, उसके बाद से है क्या, आधा क और इसी में ये जोड़ दिए और अलिफ जोड़ दिए, क्या हो गया, हो गया ना क्या, टेढ़ा हो जा रहा है, ये हो गया क्या। आप क्या कर, काफ से क और रे से रा, कर और लेंगे, लाम से ला होता है, ठीक है, ये हो गया लाम, ठीक है, लाम के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ले, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या है, ऊपर बिंदु वाला ना है, तो बिंदु वाला ना को उर्दू में क्या कहते हैं, नून गुन्ना कहते हैं। तो लाम के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर ले और नून, इस नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना और फिर क्या है, गे है, लास्ट में गे, इस तरह से लिख दीजिए, ठीक है। तो आप क्या कर लेंगे, ठीक है, गे को ज़रा मैं अच्छा से लिख दूँ, ठीक है, ये हो गया गे और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, लाम के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़ कर ले और नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना और गाफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो गे। तो आप क्या कर लेंगे, आप क्या कर लेंगे। कितना आसानी से हम लोग सारे सेंटेंसेस को उर्दू में लिख लिए। आई होप आप लोग को यहाँ तक समझ में आया होगा। अब आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं आगे के भी सेंटेंसेस को लिखती हूँ, क्योंकि future_tense का सारा जो है ना जितना भी टाइप होता है सभी टाइप के सेंटेंसेस को मैं उर्दू में लिखना और पढ़ना बता दे रही हूँ, ताकि एक ही वीडियो में टोटल future_tense कंप्लीट हो जाए, इसका नेक्स्ट वीडियो बनाना ना पड़े future_tense का, ठीक है। समझिए कि एक ही वीडियो में भले ही थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन पूर्ण रूप से future_tense इस एक ही वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा देने वाली हूँ, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, चलिए मैं फटाफट वीडियो को मिटाती हूँ और आगे के सेंटेंस को लिखती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझ लेते हैं। फिर से मैं बोर्ड पर 10 सेंटेंस लिख दी हूँ हिंदी में और इसको हम लोग उर्दू में लिखकर प्रैक्टिस करेंगे। समझिए कि उर्दू लिखना सीखेंगे और कहीं पर भी अगर इस तरह का सेंटेंस लिखा हुआ दिखाई दे तो आप लोग पढ़ने की कोशिश कीजिए। और जैसा कि मैं आप लोग को बताई भी हूँ कि अपने पास कोई भी उर्दू का किताब रखें, कितना भी क्लास का क्यों ना हो, न्यूज़पेपर अवेलेबल हो तो न्यूज़पेपर रख लें, बस उर्दू पढ़कर प्रैक्टिस करें जितना ज़्यादा हो सके। जितना ज़्यादा आप लोग पढ़ेंगे और लिखेंगे, जितना ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही जल्दी सीखेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट हम लोग इसको समझ लेते हैं। हम लोग पटना जा रहे होंगे, कैसे लिखा जाएगा उर्दू में? तो सबसे पहले लिखिए हम लोग, हम, यहाँ पर मैं लिख रही हूँ हम, ठीक है। आप लोग जूम कर लीजिएगा, ये हो गया हम, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया मीम, इसको मैं सीधा कर देती हूँ, ये हो गया हम। उसके बाद से लोग, लाम के ऊपर पेश और वाव जुड़कर ये हो गया लो और गाफ से ग, हम लोग पटना, प है, ये हो गया पे से प, ठीक है। ट है, ट को उर्दू में कहते हैं टे, तो ये हो गया टे से ट, सबका आधा भाग मैं ले रही हूँ, पे से प, टे से ट। और ना है, ना को उर्दू में क्या कहते हैं, नून कहते हैं, तो ये हो गया नून से ना, लेकिन यहाँ पर क्या है, ना है, यानी कि नून में अलिफ जोड़ देंगे तो ना हो जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिए उर्दू में लास्ट में नून में अलिफ जोड़कर ना नहीं, बल्कि इसमें लास्ट में हे जोड़कर ना बना देंगे, यानी कि नून में हे जोड़कर ये पढ़ा जाएगा पटना। आप लोग सोच रहे होंगे कि नून में अलिफ जोड़ेंगे तभी तो ना पढ़ा जाएगा, तो बिल्कुल आप लोग सही सोच रहे हैं, लेकिन उर्दू में पटना देखिए आप लोग ऐसा सोच रहे हैं, पे से प, टे से ट, और नून से ना, और नून में अलिफ जुड़कर ना, ये ना हो जाएगा तो पटना, पटना इस तरह लिखा जाना चाहिए। लेकिन उर्दू में पटना इस तरह से नहीं लिखा जाता है। सही तरीके से हंड्रेड परसेंट जो राइट तरीका है लिखने का उर्दू में, वो इस तरह से लिखा जाता है पटना, ठीक है। तो ये हो गया पटना, लास्ट में अलिफ नहीं बल्कि हे दे दिया जाता है पटना, ठीक है। तो इसको क्या पढ़ा जाएगा, पटना। तो हम लोग पटना। उसके बाद से क्या है, जा, जिम में अलिफ, ये जिम से जा हो गया और जिम में अलिफ जोड़ देंगे तो जा हो जाएगा। इसको जा बनाने के लिए जिम में अलिफ जोड़ दिए तो जा हो गया। उसके बाद से रहे, रे से र, और ये हो गया हे से ह, हे से तो ह हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, हे है, यानी कि इस हे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ देंगे तो ये हो गया हे, र और हे, रहे, ठीक है। देखिए एक बार फिर से मैं लिख दे रही हूँ, ये हो गया हे से ह, ठीक है, और इसी के नीचे ज़ेर मानकर जब इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे ऐसे तो हे हो जाएगा, हे के नीचे ज़ेर और बड़ी जोड़कर हे, रहे और होंगे। ये हो गया हे से ह और हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया हो, और ऊपर बिंदु वाला ना के लिए यहाँ पर नून गुन्ना ही यूज़ करेंगे। और फिर गे है, ग गे किस तरह से लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है, गाफ के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर गे। तो हम लोग हम लोग पटना जा रहे होंगे, होंगे। देखिए हे के ऊपर पेश और वाव जोड़कर हो, नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना, और गाफ के नीचे ज़ेर और बड़ी जोड़कर गे, होंगे, हम लोग पटना जा रहे होंगे। अगला सेंटेंस है, समीरा Gyapan Academy से तैयारी कर रही होगी। समीरा लड़की का नाम है, कैसे लिखेंगे आप लोग, सीन लिखिए, सीन से सौ होता है, ज़रा इतना, हाँ इतना में तो अट ही जाना चाहिए, थोड़ा और दूर से लिखूँ लिख रही हूँ मैं। सीन से सौ हो गया, ठीक है। उसके बाद से क्या है, मी है, मी, माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, तो यहाँ पर लिख दीजिए, ये हो गया मीम से माँ, मीम से तो माँ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, मी है, यानी कि इस माँ में ई की मात्रा है। देखिए कौन सा वाला ई की मात्रा है, तो इसमें मैं इस मी में बड़ी वाली ई की मात्रा है, और किसी भी अक्षर को बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए हम उस अक्षर के नीचे ज़ेर मानकर उसमें ये जोड़ देते हैं तो वो हो जाता है ई, यानी कि बड़ी वाली ई की मात्रा में बदल जाता है। तो मीम के नीचे ज़ेर मानकर इसमें ये जोड़ दिए, बड़ी वाली मैं बोल दी गलती से, छोटी वाली है, मीम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिया जाता है तो ये हो जाएगा क्या, मी, बड़ी वाली मी हो जाएगा। देखिए मीम के नीचे ज़ेर मान लिए और छोटी ये जोड़ दिए। किसी भी अक्षर को बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए उस अक्षर के नीचे ज़ेर और छोटी ये जोड़ दिया जाता है तो अक्षर बड़ी वाली ई की मात्रा में बदल जाता है। बिल्कुल उसी तरह मीम के नीचे ज़ेर मानकर हम लोग इसमें छोटी ये जोड़ दिए तो ये हो गया बड़ी वाली मी। उसके बाद से क्या है, रा, रा को उर्दू में कहते हैं रे, तो इसी ये में रे जोड़ दीजिए और रे में अलिफ जोड़कर रा बना दीजिए, तो स मी और रे में अलिफ जोड़कर रा, समीरा, समीरा हो गया। ज्ञापन या Gyapan Academy, ये आप लोग जानते होंगे कैसे लिखा जाता है, बताई भी हूँ बहुत पहले, अगर आप लोग का आप लोग इसका पहला वाला वीडियो देखे होंगे, प्रीवियस वीडियो देखते आ रहे होंगे तो आप लोगों को पता भी होगा। ज्ञा है, गौ को उर्दू में कहते हैं ज्ञ, देखिए यहाँ पर क्या है, ग्या, ग्या यानी कि गाफ से ग और इसी में य जोड़ देंगे, ये से य होता है, यानी कि ग या गया हो गया, ग्य मतलब ग्य हो गया। और इसको या बनाने के लिए देखिए ग्य कैसे लिखा जाए, ग्य जब आप लोग ग्य पढ़ेंगे ना, ग्य यानी कि ग भी है और य भी है, इसीलिए गाफ से ग और ये से य, ग्य हो गया। लेकिन ज्ञा बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है ज्ञा, तो ज्ञा बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ज्ञा। और उसके बाद उसके बाद क्या है पन, प को उर्दू में कहते हैं पे, और ये हो गया नून से न, तो ज्ञापन, समीरा ज्ञापन। और एकेडमी कैसे लिखा जाएगा, अलिफ से अ होता है, अलिफ के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो ए हो जाएगा, और काफ के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा के, और डाल से इसी में डाल जोड़ देंगे, डाल से ड, और मीम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ देंगे तो मी, तो ये हो गया ए के ड मी, एकेडमी। अलिफ के नीचे ज़ेर मानी तो ए, काफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ए जोड़ दिए तो के, और डाल से ड एकेड, और मीम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ए जोड़ दिए तो मी, तो एकेडमी, Gyapan Academy ये हमारे चैनल का नाम है और ये इस तरह से लिखा जाता है। इसके पहले भी मैं आप लोगों को बहुत बार बताई हूँ और आप लोगों को पता भी होगा, ठीक है। समीरा Gyapan Academy से, से लिखना तो आसान है, सीन के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ए जोड़ दिए तो से हो गया। आप लोग जूम कर लीजिएगा अगर छोटा दिखाई दे रहा होगा तो, ताकि एकदम साफ साफ दिखाई दे, क्वालिटी वगैरह बना बढ़ा लीजिएगा। तैयारी, तैयारी कैसे लिखेंगे, ते से त हो गया, ते के ऊपर ज़बर मानकर इसमें ये जोड़ दिए तो तय हो गया, तय, और फिर या, ये ये से यह होता है, तो क्या हम लोग दो बार यहाँ पर ये लिखेंगे? नहीं, दो बार ये लिखने के बजाय इसी ये के ऊपर तशदीद लगा दिया जाता है, तो इसको दो बार ये पढ़ा जाएगा, ठीक है। किसी भी अक्षर के ऊपर तशदीद ये वाला लगा दिया जाता है, उसको दो बार पढ़ा जाता है। इस ये के ऊपर लगा दिए तशदीद, यानी कि ये ये जो है ना दो बार पढ़ा जाएगा। एक ते के ऊपर ज़बर मानकर ये पढ़ा जाएगा तय, और फिर इसी में जो एक ये है उस ये से हो जाएगा य, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो या, ये में अलिफ जोड़कर या, तो तैया और री, रे से रा होता है, रे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ दिए तो री हो जाएगा। बस ये ज़बर और तशदीद हटा दीजिए, क्योंकि ज़बर ज़ेर पेश तशदीद वगैरह नहीं लिखा जाता है। तो तय या री, तैयारी, ठीक है। कर, काफ से क और रे से रा, क और र, कर रही, रे से रा होता है, और ये जो है है ना, हे से ह, इसी हे के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए तो ही हो गया। इस हे के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए तो ये हो गया ही, ठीक है, यानी कि र ही, रही हो गया। और होगी, देखिए ये हो गया हे, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो हो हो गया, हो, और फिर गी, गी को कैसे लिखेंगे, गाफ से ग और इस गाफ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए तो गी, तो होगी। समीरा Gyapan Academy से तैयारी कर रही होगी। कितना आसान है। आगे बढ़ते हैं। हामिद लड्डू नहीं खा रहा होगा, तो सबसे पहले हामिद लिखिए। हाँ, ह को उर्दू कहते हैं, हा को उर्दू में क्या कहते हैं, हे कहते हैं, हे लिख दी, हे से हा हो गया, हा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, हा हो गया। उसके बाद से क्या है, उसके बाद से है मी, मी है, माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए, मीम से माँ हो गया। लेकिन इस मीम में देखिए कौन सा वाला ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है। छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए बस उस अक्षर के नीचे ज़ेर मान लेते हैं, तो मीम के नीचे ज़ेर मान लिए तो ये हो गया मी, और लास्ट में क्या है द, द को उर्दू में कहते हैं दाल, तो इस दाल को ले जाकर चिपका दीजिए, तो ये हो गया हामिद। उसके बाद से क्या है लड्डू, लाम से ला होता है, ये लाम से ला हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर ड है, ड को उर्दू में कहते हैं डाल, ठीक है, ल और डाल से ड हो गया। उसके बाद से ध्यान दीजिए यहाँ पर फिर से ड है, ल ड और फिर डू, तो इस ड के लिए आप लोग डाल तो यूज़ करेंगे, लेकिन क्या यहाँ पर फिर से एक बार और डाल लिखेंगे? ये डाल से ये वाला ड तो हो गया, लेकिन ये वाले ड के लिए फिर से यहाँ पर डाल लिखेंगे? जी नहीं, दो बार एक ही अक्षर नहीं लिखा जाता है, बल्कि एक ही अक्षर को दो बार पढ़ने के लिए हम उस अक्षर के ऊपर ये तशदीद लगा देते हैं। जैसे कि यहाँ पर तैयारी के ऊपर ये के ऊपर तशदीद लगा हुआ था, बिल्कुल उसी तरह इस डाल के ऊपर भी तशदीद लगा देंगे, ठीक है। यानी कि इस डाल के ऊपर तशदीद लगा है मतलब कि इस डाल को दो बार पढ़ा जाएगा, एक तो लाम से ला हो जाएगा और डाल से ड, ठीक है, ल ड, और फिर एक डाल और बचा रहेगा तो डाल से ड हो जाएगा, और इसी डाल के ऊपर पेश मानकर और इसमें वाव जोड़ देंगे तो डू हो जाएगा, ठीक है, यानी कि लड्डू, लड्डू, हामिद लड्डू, ठीक है। मतलब कि इस डाल के ऊपर क्या लगा है, तशदीद लगा है, तो जिस अक्षर के ऊपर तशदीद लगा रहता है उस अक्षर को दो बार पढ़ा जाता है, मैं आप लोगों को बताई हूँ। तो डाल के ऊपर तशदीद लगा है यानी कि डाल को दो बार पढ़ा जा रहा है, लड्डू, लड्डू, ठीक है। उसके बाद से नहीं, नहीं लिखना तो आप लोगों को आता है, नून से ना, हे के नीचे ज़िर मानकर ये जोड़ दिए तो ही, और नून गुन्ना से ये बिंदु वाला ना, ठीक है, तो ना और ही, नहीं, ये हो गया नहीं। खा, ये हो गया खे, खे से खा, और इसी खा में अलिफ जोड़ दिए तो खा में अलिफ जोड़कर खा, और रहा, रे से र, ये हो गया हे से ह, ठीक है, हे से ह, ये मार्कर थोड़ा अच्छा नहीं चलता है, ये वाला बहुत मस्त चलता है। देखिए रे से र और हे से ह हो गया, और इसी हे में अलिफ जोड़ दिए तो हा हो गया। हामिद लड्डू नहीं खा रहा और होगा, ये हो गया हे, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो हो और गा, ये गाफ से गा होता है और इसी में अलिफ जोड़ दिए, गाफ में अलिफ जोड़कर गा, तो हामिद लड्डू नहीं खा रहा होगा, ठीक है। दुनिया के लोग सुखाड़ से परेशान हो रहे होंगे। देखिए एकदम टफ ये सेंटेंस है, अब इसको उर्दू में कैसे लिखेंगे, बहुत आसानी से आप लोग लिख लेंगे, बस ध्यान देना होगा आप लोगों को। जो दुनिया है ना, ये जो दाल है, दाल में ऊ की मात्रा, ये छोटा वाला ऊ की मात्रा रहेगा। दुनिया में दा द जो है इसमें छोटा वाला ऊ की मात्रा रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले दुनिया लिखिए, द को उर्दू में कहते हैं दाल, लिख दीजिए फटाफट यहाँ पर। दाल से द हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, दू है, वो भी नहीं, तो इस दू में छोटा वाला ऊ की मात्रा है, तो इस दाल के ऊपर सिर्फ पेश मान लेंगे तो ये छोटा वाला ऊ की मात्रा में पढ़ा जाएगा, यानी कि दू पढ़ा जाएगा। सिर्फ पेश मान लिया जाता है, दाल के ऊपर पेश लगा देंगे तो क्या पढ़ा जाएगा, ये दू पढ़ा जाएगा। उसके बाद से क्या है, नी, और इस नी में भी देखिए छोटी वाली ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा, तो नौ को उर्दू में कहते हैं नून, ठीक है, नून से तो ना हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, नी है, छोटी वाली ई की मात्रा है, और किसी भी अक्षर को छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए उस अक्षर के नीचे सिर्फ ज़ेर लगा देते हैं। तो नून के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो ये हो जाएगा नी। बस लिखना नहीं पड़ रहा है, मन में मान लेना है। दाल के ऊपर पेश मान लिए तो दू हो गया, नून के नीचे ज़ेर मान लिए तो नी हो गया, ठीक है, क्योंकि छोटा वाला ई की मात्रा था। अब ये जो या है ना, या को उर्दू में कहते हैं ये, तो अब यहाँ पर लिखिए ये, ये से तो या हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, या है, यानी कि इस ये में अलिफ जोड़ देना होगा, तो ये में अलिफ जुड़कर या, तो दुन दुनिया, दुनिया, दाल के ऊपर पेश जोड़कर दू, नून के नीचे ज़ेर मान लिए तो नी, और ये में अलिफ जुड़कर या, दुनिया, ठीक है, दुनिया हो गया। के लोग, काफ से का होता है, काफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो के हो गया, और लोग लिखना तो आसान है, लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए लो, और गाफ से गा, लोग। सुखाड़, सुखाड़ भी लिखना आसान है, देखिए ये हिंदी का आप बोल सकते हैं वर्ड है, लेकिन उर्दू में भी आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। सुखाड़, सिन से, सिन से क्या होता है, सौ होता है, तो लिख दीजिए सिन, सिन से सौ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, सु है, और इस सु में छोटा वाला ऊ की मात्रा है, तो इस अक्षर के ऊपर पेश मान लेंगे तो क्या इसको सु पढ़ा देगा, जी हाँ, छोटा वाला सु की मात्रा में ये बदल जाएगा। तो सिन के ऊपर पेश मान लिए तो सु हो गया। उसके बाद से क्या है, खा, खा उर्दू में कहते हैं, किस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया, मैं आप लोगों को बताई भी हूँ, ये हो गया ख, ख को उर्दू में ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ये ख, तो बस यही वाला जो है ना ख, यहाँ पर मैं उठा कर रख दी हूँ। सीन से सौ और उसके ऊपर पेश माने थे तो सु हो गया था, और ये हो गया ख, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, खा है, यानी कि इस ख में अलिफ जोड़ देंगे तो खा हो जाएगा, सु खा, और ड़ा, ड़ा को उर्दू में कहते हैं ड़े, तो ये लिख दिए हम लोग ड़े। उसके बाद से है से, सीन के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो से हो गया। परेशान, पे से प, ये हो गया पे से प, और रे है, र को उर्दू में क्या कहते हैं, रे कहते हैं, ये हो गया रे से र, लेकिन इसको एक ही मात्रा में बदलने के लिए क्या करेंगे, इस रे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें ये जोड़ देंगे, तो रे के नीचे, रे के नीचे ज़ेर और ये जोड़कर ये हो गया रे। और उसके बाद से शाह, शाह को उर्दू में कहते हैं शीन, शीन से शाह हो गया, लेकिन क्या है, शाह है, यानी कि इसमें अलिफ जोड़ देंगे, शाह हो जाएगा, ठीक है। और न, ना को उर्दू में कहते हैं नून, तो ये हो गया परेशान, परेशान, नून से ना, परेशान। और हो, हे से हा होता है, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए हो, रहे, रे से रा, हे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए, देखिए मैं बड़ी ये जोड़ देती हूँ इसमें, ये भी टेढ़ा ही जुड़ रहा है, ये देखिए ये हो गया रे से रा, हे के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर हे, र और हे होंगे, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया हो, और ऊपर बिंदु वाला न के लिए यहाँ पर नून गुन्ना, और ये हो गया गाफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो गे। दुनिया के लोग सुखाड़ से परेशान हो रहे होंगे। कितना आसान है, इतना लंबा सेंटेंस को हम लोग उर्दू में लिख दिए। बस हर एक एक वर्ड को आप लोगों को ध्यान से और सही तरीके से लिखना है, आप लोग भी आसानी से लिख लेंगे। अब देखिए पांचवा सेंटेंस, ये भी टफ है, आप लोग खुद से लिखने की कोशिश कीजिएगा। राजू इम्तहान के बाद रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहा होगा। तो सबसे पहले राजू लिखिए, यहाँ से मैं लिख रही हूँ क्योंकि हो सकता है आप यहाँ इतना दूर में अटे भी नहीं। राजू, रा रा को उर्दू में कहते हैं रे, तो यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ रे, ठीक है।
एक मिनट देख लूँ ज़रा, हो जा रहा है कि नहीं। हाँ चलिए, दिख रहा है आप लोगों को। और इधर से भी लिखा जा सकता है इतना, ठीक है। रे से रा हो गया, ठीक है। और उसके बाद से क्या है, ये हो गया रे से रा, लेकिन यहाँ पर क्या है रा, यानी कि इस रे में अलिफ जोड़ दीजिए, रा हो जाएगा। फिर यहाँ पर है जू, जौ को उर्दू में कहते हैं जीम, यहाँ पर लिख दीजिए जीम से तो जौ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है जू है, और इस जू में बड़ा वाला ऊ की मात्रा है। बड़ा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए अक्षर के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ देते हैं, तो जो के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया जू, रा और जू, राजू हो गया। उसके बाद से क्या है इम्तहान, अलिफ से अ होता है, अलिफ के नीचे ज़ेर लगा देंगे तो ई हो जाएगा, ई हो गया। उसके बाद से माँ है, माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, तो ये हो गया मीम से माँ। और फिर क्या है त, त को उर्दू में कहते हैं ते, यहाँ पर लिख दीजिए ते। और उसके बाद से क्या है हा, हा को उर्दू में कहते हैं हे, यहाँ पर लिख दीजिए हे, हे से तो हा हो गया, लेकिन हा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। उसके बाद से ना, ना को उर्दू में कहते हैं नून, तो ये हो गया इम्तहान, इम्तहान, ठीक है। के, काफ से का होता है और इस काफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो के हो गया। उसके बाद से क्या है बाद, बे से ब, बे में अलिफ जोड़ दिए बा हो गया, और दाल से द, बाद हो गया। लेकिन ये वाला जो बाद है ना उर्दू में, यहाँ पर समय की बात हो रही है, राजू इम्तहान के बाद, ये बात जो है ना उर्दू में इस तरह से नहीं लिखा जाएगा। यहाँ पर लिखा जाएगा बे से तो ब होता है, ध्यान दीजिए बे से तो ब होता है, लेकिन बे में एन जोड़कर आप लोग बा बनाएंगे। बे देखिए अलिफ से अ होता है और एन से भी अ होता है, तो बे में अगर अलिफ जोड़ते हैं तो ये बा पढ़ा जाएगा, तो बे में बे में एन भी तो जोड़ सकते हैं तो बा पढ़ा जाएगा ना, इस एन को जोड़ देंगे तो ये भी तो बा पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पर बे में अलिफ जोड़कर बा नहीं बनाया जाता है, बल्कि बे में एन जोड़कर बा बनाया जाता है। तो बे में एन जोड़कर बा और the, the को उर्दू में कहते हैं दाल, यहाँ पर जोड़ दीजिए दाल। ये उर्दू में इसी तरह लिखा जाता है बाद, याद रखिएगा बाद किस तरह से लिखा जाएगा, बे में एन जोड़कर बा और दाल से द, ठीक है। एक बार और लिख दे रही हूँ, बे में एन जोड़कर बा और दाल से द, बाद, इसी तरह बे में अलिफ जोड़कर नहीं बल्कि बे में एन जोड़कर बा और दाल से द, बाद, ठीक है। उसके बाद रिजल्ट, रे से रा होता है, ठीक है, रे से तो रा हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है री है, इस री में छोटी वाली ई की मात्रा है, यानी कि इस रे के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो री पढ़ा जाएगा, छोटी वाली ई की मात्रा में बदल जाएगा, तो रे के नीचे ज़ेर मान लिए तो री हो गया। उसके बाद से ज़ है, ज़ को उर्दू में कहते हैं जे, नीचे बिंदु वाला ज़ है, ध्यान दीजिए यहाँ पर, तो ये हो गया जे से ज़, रे के नीचे ज़ेर मान लिए तो री और जे से ज़। और उसके बाद से क्या है ल, ल को उर्दू में कहते हैं लाम, तो ये हो गया लाम से ल। और फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए ट है, ट को उर्दू में कहते हैं टे, तो ये हो गया टे से ट, तो री ज ल ट, रिजल्ट, ठीक है। का, ये हो गया काफ और इसमें अलिफ जोड़ दिए तो काफ में अलिफ जोड़कर का। और इंतज़ार, अलिफ से अ, ठीक है, होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ई है, यानी कि अलिफ के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो ई हो जाएगा, तो है। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर इंतज़ार है ना, अलिफ से अ होता है, अलिफ के नीचे ज़ेर मान लिए तो ई हो गया, ई तो हो गया, लेकिन ऊपर क्या है, ऊपर बिंदु वाला ना है, तो ऊपर बिंदु वाले ना के लिए यहाँ पर नून का यूज़ करेंगे। ये हो गया नून से ऊपर बिंदु वाला ना, इन हो गया, ये इन हो गया है। और त, त को उर्दू में कहते हैं ते, तो इसी में ते जोड़ दीजिए, ते से त हो गया। और ज़ा, ज़ को उर्दू में कहते हैं ज़ो, यहाँ पर नीचे बिंदु रहेगा, ठीक है, ज़ो, तो ये हो गया ज़ो, ज़ो से ज़, और इसी में अलिफ जोड़ देंगे तो ज़ा हो जाएगा। और र, रा को उर्दू में कहते हैं रे, तो ई और नून से ऊपर बिंदु वाला न और त और ज़ा और र, इंतज़ार, ठीक है। अब ज़रा मैं इसको अच्छा से लिखूँ तो देखिए कैसे लिखा जाएगा। अलिफ के नीचे ज़ेर मानिए तो ई, फिर नून से न, ते से त, और ये हो गया ज़ो में अलिफ जुड़कर ज़ा, ठीक है, ये नून से न, ये ते से त, और ये इस तरह लिखा जाएगा इंतज़ार, ठीक है। और कर, काफ से क, और ये हो गया रे से रा, कर रहे, रे से रा, और कर रहा, रहा है ना, रे से रा हो गया और हा है, हे में अलिफ जोड़कर ये हो गया हा, रे से रा, हे में अलिफ जोड़कर हा, और होगा, इतना में अट जाएगा। ये हो गया हे से हा, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए, हो हो गया, और गा, ये हो गया गाफ, और इसी में अलिफ जोड़ दिए गा। चलिए अट गया इतना दूर में। तो राजू इम्तहान के बाद रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहा होगा। कितना आसानी से लिख लिए। आगे बढ़ते हैं। वह कराटा सिखा चुका होगा, तो वह लिखिए सबसे पहले, ये मैं लिख दी व और ह, वह, और उसके बाद से कराटा, काफ से क होता है, लिख दीजिए। और फिर यहाँ पर क्या है, रा है, किधर गया रा, रा को उर्दू में कहते हैं रे, तो रे से रा हो गया, रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, क रा हो गया। और उसके बाद से क्या है, टा, टा को उर्दू में कहते हैं टे, ये हो गया टे से टा, और अलिफ जोड़ देंगे तो टा हो जाएगा। लेकिन लास्ट में अलिफ ना जोड़कर, जैसा कि ज़्यादातर उर्दू में लास्ट में अलिफ जोड़कर हे ही जोड़, अलिफ ना जोड़कर हे जोड़ा जाता है, तो टे में अलिफ जोड़कर टा लिखने के बजाय टे में हे जोड़कर टा लिखा जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो वह कराटा, आप चाहे तो अलिफ जोड़कर भी कराटा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मैं ही अलिफ जोड़कर रहने दे रही हूँ, कराटा, ठीक है, वह कराटा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सिखा, सीन से सौ होता है, सीन तो सौ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, सी है, इस सी में छोटी वाली ई की मात्रा है, तो इस सीन के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो सी हो जाएगा ना, तो ये हो गया सी। और खा, खा को उर्दू में कहते हैं, किस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया ख, और ख तो हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, खा है, इस ख में अलिफ जोड़ दीजिए तो खा हो जाएगा। सीन के नीचे ज़ेर मान लिए तो सी हो गया, छोटा वाला सी, और ख में अलिफ जोड़ दिए तो खा, तो सी खा, सिखा हो गया यहाँ पर। तो वह कराटा सिखा चुका, चे से च होता है, चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया, और ये हो गया काफ से क, और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो काफ में अलिफ जोड़कर का, तो चू और का, चुका, और होगा, ये हो गया हे, हे के ऊपर पेश मान लिए और वाव जोड़ दिए तो हो, और ये हो गया गा, ठीक है, गा, वह कराटा सिखा चुका होगा, ये हो गया इसका, ठीक है, तीर मार दे रही हूँ। Gyapan Academy वीडियो अपलोड कर चुका होगा, बिल्कुल वीडियो अपलोड Gyapan Academy कर चुका है तभी तो आप लोग देख पा रहे हैं ना। तो Gyapan Academy तो लिखना आप लोग को आता है, यहाँ पर भी लिखा गया है Gyapan Academy, बस बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर लिखना है ज्ञापन, तो लिखिए यहाँ पर ज्ञापन, ठीक है। ये हो गया गाफ से ग, ये में अलिफ जोड़कर या गया, और पे से प और नून से ना पन, ठीक है, ज्ञापन। जरा मैं नुक्ता को अच्छा से दे दूँ, तीन ठो नुक्ता देना है यहाँ पर, ज्ञापन हो गया। और उसके बाद जो है एकेडमी, तो एकेडमी अलिफ के नीचे ज़ेर मान लिए तो ए के और डाल से ड और मीम के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए तो मी, एकेडमी, ठीक है, Gyapan Academy वीडियो। देखिए वी है, वाह को उर्दू में कहते हैं वाव, यहाँ वाव से तो वाह हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, वी है, और इस वी में कौन सा कौन सा वाली ई की मात्रा है बताइए, इसमें बड़ी वाली ई की मात्रा है। तो किसी भी अक्षर को बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए उस अक्षर के नीचे ज़ेर मानकर और छोटी ये जोड़ देते हैं। तो वाव के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए तो ये हो गया बड़ी वाली वी. और देखिए यहाँ पर क्या है, डी, ड को उर्दू में कहते हैं डाल, डाल से तो ड हो गया, लेकिन इसको डी बनाने के लिए देखना होगा कि इस डी में कौन सी वाली ई की मात्रा है, तो छोटी वाली ई की मात्रा है। तो छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए इस डाल के नीचे सिर्फ ज़ेर मान लेंगे तो डी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया वी और डाल के नीचे ज़ेर मान लिए तो डी, वी डी हो गया। और यो, यो तो या को उर्दू में क्या कहते हैं, ये कहते हैं, ये से तो या हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है यो, यानी कि इस ये के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ देंगे तो ये हो गया यो, तो वी डी यो वीडियो, ठीक है। अपलोड, अलिफ से अ होता है, अलिफ लिख दीजिए नॉर्मल, बस सीधा अलिफ लिख देना है ऐसे, अलिफ से अ हो गया। प, प को उर्दू में कहते हैं पे, लिख दीजिए अ प हो गया। और लो है, ल को उर्दू में कहते हैं लाम, ये हो गया लाम से ल, लेकिन यहाँ पर क्या है लो है, यानी कि इस लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ देंगे तो लो हो जाएगा, अ प लो। और ड, ड को उर्दू में कहते हैं डाल, चिपका दीजिए डाल को, तो अप लो और ड, अपलोड, कितना आसानी से अपलोड लिख दिए। और कर, काफ से क होता है और रे से रा होता है, कर हो गया। चुका, चे से च और इस चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया, और ये हो गया काफ, और काफ में अलिफ जोड़ दिए, इस काफ में अलिफ इस तरह जोड़ दिए तो का, चूका और होगा, ये हो गया हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए हो, और ये हो गया गा, तो हो और गा होगा। Gyapan Academy वीडियो अपलोड कर चुका होगा। एक बार फिर से पढ़कर मैं बता दे रही हूँ, Gyapan Academy वीडियो अपलोड कर चुका होगा। कितना आसानी से लिख लिए, देखिए बहुत ज़्यादा आसान है। आगे बढ़ते हैं। वह इम्तहान दे चुकी होगी, वह लिखिए सबसे पहले, वाव से वाह और हे से हा, वह हो गया। इम्तहान, अलिफ से आ होता है, इसके नीचे ज़ेर मान लेंगे तो ई हो जाएगा। माँ है, माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, ठीक है। तो है, तो को उर्दू में कहते हैं ते, ते से ता हो गया, उसके बाद से हा है, हा को उर्दू में कहते हैं हे, और इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो हा हो जाएगा, और ना है, ना को उर्दू में कहते हैं नून, तो ये हो गया इम्तहान, ठीक है। और दे, दाल के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया दे, वह इम्तहान दे चुकी। देखिए ये हो गया चे, चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया, क्योंकि चू में छोटा वाला वो की मात्रा है, तो चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया। और की, ये हो गया काफ से का, और इसको की बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए काफ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ई जोड़ देंगे तो काफ के नीचे ज़ेर और छोटी ई जोड़कर की, तो चू और की, चुकी होगी। ये देखिए हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो हो हो गया, और घी है ना, घी, बस गाफ लाइए और गाफ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ई जोड़ दीजिए, तो गाफ के नीचे ज़ेर और छोटी ई जोड़कर ये हो गया घी, हो और घी, वह इम्तहान दे चुकी होगी। कितना आसानी से हो गया। आगे बढ़ते हैं, माली बगीचे में जा चुका होगा, तो माली लिखिए सबसे पहले। माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, लिख दीजिए यहाँ पर, मीम से माँ हो गया, इसमें अलिफ जोड़ दिए तो माँ हो गया, माँ। और उसके बाद से क्या है, ली, लौ को उर्दू में कहते हैं लाम, और इस लाम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए तो ये हो गया ली, माँ और ली, माली। बगीचे, बा को उर्दू में कहते हैं बे, ठीक है, बहुत बढ़िया, बे लिख दिए, बे से तो बा हो गया। यहाँ पर क्या है, गी, ग को देखिए नीचे बिंदु वाला ग है ना, तो इस ग को उर्दू में गैन कहते हैं, तो ये हो गया, यहीं पर आप लोग गैन बना देंगे, इस तरह से गैन बना जा, बनाया जाता है, आप लोगों को पता होगा। ये हो गया गैन से ग, लेकिन यहाँ पर क्या है, गी है, और ये भी नहीं तो बड़ी वाली ई की मात्रा है इस घी में, तो इस गैन के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ देंगे तो ये हो गया घी, ब घी, ठीक है। और उसके बाद से चे, च को उर्दू में क्या कहते हैं, चे कहते हैं, बस यहाँ पर चे ऐसे लिख दीजिए। ये हो गया चे से च, चे इस तरह से लिखा जाता है ना, तो इसी चे का आधा भाग ऐसे मिटाकर मैं यहाँ पर लेकर चली आई, चे से ये हो गया च। लेकिन यहाँ पर क्या है, चे है, यानी कि इस च को एक ही मात्रा चे बनाने के लिए इस चे के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे इस तरह सीधा, इस चे के नीचे ज़ेर मानकर ये देखिए इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया चे, इस चे के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर चे, तो बगीचे, माली बगीचे। में, में लिखना तो आप लोग को आता है, मीम के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो मीम के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर में और नून गुन्ना से ये हो गया ऊपर बिंदु वाला नौ, तो ये हो गया में, माली बगीचे में जा, जिम से जा होता है, अलिफ जोड़ दिए तो जा हो गया। चुका, चे से चा होता है, इस चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया, और ये हो गया काफ, और काफ में अलिफ जोड़ दिए तो का, चुका। और होगा, ये हो गया हो, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए हो, और ये हो गया गा, होगा, गाफ में अलिफ जोड़कर गा होगा। माली बगीचे में जा चुका होगा। कितना आसानी से ये भी हम लोग लिख लिए। देखिए बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है तो आप लोग उसको इग्नोर कीजिएगा और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब ये लास्ट सेंटेंस है, सलीम गुलाब का फूल तोड़ रहा, तोड़ चुका होगा गुलाब। सलीम गुलाब का फूल तोड़ चुका होगा। इसको कैसे लिखेंगे? सबसे पहले सलीम लिखिए। सौ को उर्दू में कहते हैं सीन, सीन से तो सा हो गया। उसके बाद से क्या है, ली है। लौ को उर्दू में कहते हैं लाम, तो ये हो गया लाम से लौ। लेकिन इसको ली बनाने के लिए देखिए इस ली में बड़ी वाली की मात्रा है, तो इसको बड़ी वाली ली बनाने के लिए इस लाम के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें छोटी ये जोड़ देंगे, तो लाम के नीचे ज़ेर और छोटी ये जोड़कर ली हो गया। और क्या है, मौ, मौ को उर्दू में कहते हैं मीम, तो यहाँ पर मीम ले जाकर चिपका दीजिए ऐसे, ठीक है। तो स, ली और मौ, सलीम, ये हो गया सलीम, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा मिटा गया था, स ली म है ना, तो सीन से स, लाम के नीचे ज़ेर और छोटी, लाम के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़ कर ली और मीम से म, सलीम हो गया। गुलाब, गौ को उर्दू में कहते हैं गाफ, तो लिख दीजिए यहाँ पर, ये हो गया गाफ, हो गया ना गाफ, गाफ से गौ। लेकिन यहाँ पर क्या है, गु है, यानी कि इस गाफ में छोटा वाला ऊ की मात्रा है, तो इसको भी तो छोटा वाला ऊ की मात्रा में बदलना होगा ना, तो इस गाफ के ऊपर सिर्फ पेश मान लीजिए, गु हो जाएगा, छोटा वाला गु, तो गाफ के ऊपर पेश मान लीजिए तो गु हो गया। और ला, ला को उर्दू में कहते हैं लाम, तो यहीं पर लाम ले जाकर चिपका दीजिए, लाम से ला हो गया। लेकिन यहाँ पर ला है, यानी कि इस लाम में, इस लाम में ऐसे अलिफ जोड़ देंगे तो ये हो गया ला। गु, ला और ब, ब को उर्दू में क्या कहते हैं, बे कहते हैं। ये हो गया गुलाब, सलीम गुलाब। देखिए गाफ के ऊपर पेश जुड़कर गु, लाम में अलिफ जुड़कर ला और बे से ब, तो गु ला ब, गुलाब, सलीम गुलाब का। ये देखिए काफ से क होता है, इसमें अलिफ जोड़ दिए, का हो गया। और फूल, फ को इस तरह से लिखा जाता है उर्दू में, फ तो हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, फू है। और देखिए इसमें कौन सा वाला ऊ की मात्रा है, बड़ा वाला ऊ की मात्रा है, तो इस फ के ऊपर पेश मानकर इसमें वाव जोड़ दीजिए तो ये बड़ा वाला फू पढ़ा जाएगा। ये हो गया फू। और ल है ना, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, बस इसी लाम को ले जाकर चिपका दिए हम लोग, तो लाम से ये हो गया ला, फू और ला, फूल। तोड़, ते से त होता है, ये हो गया ते से त, ठीक है। और इस ते के ऊपर पेश मानकर इसमें वाव जोड़ दिए तो ये हो गया तो, तो हो गया। और ड़, ड़ को उर्दू में कहते हैं ड़े, तो तो और ड़, तोड़। चुका, चे से चा होता है, ठीक है, चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया। और यहाँ पर क्या है, का, काफ का आधा भाग ये हो गया, और इसमें अलिफ जोड़ दिए तो काफ में अलिफ जोड़कर का, तो चू और का, चुका और होगा, ये हो गया। हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए हो, और ये हो गया गाफ में अलिफ जोड़कर। तो सलीम गुलाब का फूल तोड़ चुका होगा। कितना आसानी से इन सभी सेंटेंसेस को हम लोग उर्दू में लिख लिए। और समझिए कि यहाँ पर हो गया आप लोग का future_tense कंप्लीट पूर्ण रूप से। तो ये लगभग समझिए कि सभी तरह के सेंटेंस को आप लोग उर्दू में लिखना सीख गए। बस अब आप लोगों को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर ये तीनों कंप्लीट हो गया आप लोगों का। अब आप लोग को प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर, आप लोग का होमवर्क यही है कि प्रेजेंट पास्ट future_tense तीनों टेंस से मिलाकर सेंटेंस यानी कि जुमले को सबसे पहले आप लोग को हिंदी में लिखना है और उसको उर्दू में लिखकर प्रैक्टिस करना है। यही आप लोगों का होमवर्क है। यहाँ पर अगर आप लोग हार मान गए तो समझिए कि आप लोग ज़िंदगी में अब कभी भी नहीं उर्दू सीख पाएंगे। अब समझिए कि आप लोग मंजिल के बहुत करीब हैं, 98% सीख चुके हैं, यहाँ पर थोड़ा सा और मेहनत बाकी है, सिर्फ प्रैक्टिस।
प्रैक्टिस कर लेते हैं ना तो फिर आप लोगों को फिर दोबारा ज़िंदगी में मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। यहाँ पर मेहनत कर लिए तो समझिए कि उर्दू सीख गए, पढ़ना और लिखना, फिर आप लोगों को ज़िंदगी में मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर यहाँ पर हार मान गए, बस मंजिल के करीब आकर और हार मान गए, तो समझिए कि फिर कभी नहीं आप लोग सीख पाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग को हार नहीं मानना है, जोश, जुनून, मोटिवेशन लाना है और जम कर प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस मैटर्स मच, प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। यहाँ पर फाइनली हो गया पार्ट 40 कंप्लीट। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में क्या होगा क्या नहीं होगा वो आप लोगों को मैं नेक्स्ट वीडियो में ही बताऊंगी, पार्ट 41 में। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जितना ज़्यादा शेयर हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में लोग हैं, चाहो तो आप शेयर मार दें फटाफट और स्टेटस वगैरह लगा दें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।